नमस्कार दोस्तों, सात्विक रसोई से मैं नीता भार्गव। आज हम अपनी रसोई में बनाने जा रहे हैं नारियल की, ताज़ा नारियल की केसरिया बर्फ़ी, जो कि अचानक बनी है। अभी पूजा में नारियल, ताज़ा नारियल आया था। अब तबीयत ठीक नहीं होने की वजह से वो खाने में खांसी आ रही है तो बर्फ़ी बना ली, क्योंकि कुछ मीठा चाहिए था दशहरे का पर एंजॉय करने के लिए। अब आप भी मौसम चेंज हो रहा है, सब लोग तबीयत का ध्यान ज़रूर रखिएगा, मौसम बड़ा ख़राब चल रहा है। अब इसके लिए हमें जो सामग्री चाहिएगी वो है, मेरे पास नारियल थोड़ा ही बचा था, करीब वो ज़्यादा नहीं है, जितना भी है हम उसी से बना लेंगे और उसी के अनुसार मैंने जो घर में सामग्री थी वो सब ली है। ताज़ा नारियल है, सत्तर पचहत्तर ग्राम है, जिसको टुकड़ों में काट लिया है, मिल्क पाउडर लिया है और मलाई ली है और ये है चीनी, पिस्ता लिया है जिसे हम गार्निशिंग करेंगे, इलायची है और गार्निशिंग के लिए ही हमने ये लिया है केसर के धागे। अब इस सबसे हम बनाने वाले हैं। इसके लिए हम नारियल को ग्रेट करेंगे। तो मैंने ये अदरक वाला ही कद्दूकस से करा है जिससे महीन होगा, एकदम ताज़ा है, अभी इसमें मॉइस्चर बहुत है, तो हम इसको ग्राइंड तो नहीं करेंगे, हम इसको कद्दूकस ही कर रहे हैं और कद्दूकस कर कर ही हम बनाएंगे। आप चाहें तो इसका ब्राउन पोर्शन रिमूव कर सकते हैं, मैंने नहीं करा है क्योंकि बहुत ही ज़्यादा ताज़ा था, मॉइस्चर बहुत था, हो नहीं पा रहा था, तो उसको पूरे को वैसे ही कर लिया है। अब इसी से हम बनाएंगे, बहुत मॉइस्चर है, हमें ग्राइंड नहीं करना है, डायरेक्टली हम इसको भूनेंगे देसी घी में। दोस्तों मौसम बहुत ख़राब है, तबीयत का ध्यान रखिएगा। मेरी भी आज आवाज़ में बहुत भारीपन आ गया है। मीडियम आंच पे हम कढ़ाई को गरम कर लिया है, नॉन स्टिक कढ़ाई लिए ताकि भूनने में हमारा चिपके नहीं। नहीं हो तो आप सादी भी ले सकते हैं, ऐसी कोई बात नहीं है। एक बड़ी चम्मच देशी घी लिया है। अब इसमें हम ये अपना ग्रेटेड वाला कद्दूकस किया ये मिलाएंगे। इसमें मॉइस्चर है, बस मध्य आंच पर, पर ध्यान रखिएगा सतह पर लगे नहीं, और फ्लेवर इसकी आने लगेगी भुनने के बाद अच्छी सी, बस तभी तक हमें भूनना है। ये ये मॉइस्चर निकलने तक ही भूनेंगे हम इसको। फिर इसके बाद अब ये हमारा भुन चुका है, अब इसके सारा मतलब मॉइस्चर निकल चुका है। अब इसमें हम मिलाएंगे, सबसे पहले हमने मलाई मिला रहे हैं। मलाई नहीं हो आप दूध भी मिला सकते हैं। ये चौथाई कप मलाई, इसी में हमने केसर मिला ली है, इससे केसरिया रंग आ जाएगा। ये भुनते भुनते में कलर इसका चेंज हो जाएगा, नहीं तो ये वाइट बनती।
थोड़ा सा अच्छी सी फ्लेवर आने के लिए इसमें ये थोड़ा सा टिप्स दे दिया है। अब ये मिल्क पाउडर मिला दे रहे हैं। ये जो चौथाया कप लिया है हमने, कम ज़्यादा भी कर सकते हैं आप, और मलाई की जगह दूध ले सकते हैं। मैंने ये ली है दो चम्मच बड़ी वाली मलाई ली है, आप आधा कप दूध कर दीजिए। इलायची पाउडर मिला दे रहे हैं। अब बनते बनते में इलायची पाउडर मिलाने से अच्छी फ्लेवर आ जाती है। अब ये चीनी मिला देंगे और इसको हमें भूनना है। अब चीनी क्योंकि हमारी पानी छोड़ेगी तो इसे तब तक भूनेंगे जब तक ये अपनी फॉर्म में ना आ जाए और चारों तरफ से छोड़ने लगेगा, तो अपने आप समझ में आने लगता है। इसमें बहुत टाइम नहीं लगता है, बहुत जल्दी बन जाता है ये और टेस्ट बहुत औसम है इसका। आप लोग भी ज़रूर बनाइए। अब ये है, इसको ग्रीस कर लेंगे थाली को, जिसमें भी हमें जमाना है। बर्फ़ी के लिए थाली हमने ग्रीस कर ली है। अब हम अपने उसको देखते हैं कि हमारा भुनकर तैयार हो गया है वो, और वो हमें पूरा बनाना है लगातार चलाते हुए, उसको बीच में मत छोड़िएगा तो सतह में लगने लगेगा वो। ये तैयार है। अब हम ग्रीसिंग वाली प्लेट में इसको ट्रांसफ़र कर ले रहे हैं और मन चाहे आप उसमें जमाइए, गोल जमाइए, चौकोर जैसा मन करे। ये तो बहुत थोड़ी है, मैंने तो चौकोर ही कर दिया है इसको। थोड़ी सी बनी है घर भर के लिए, एक एक पीस बहुत होता है, मीठा ज़्यादा खाना भी नहीं चाहिए ना। अब इस पर गार्निशिंग के लिए पिस्ते को महीन काट लिया है और वो सारी जगह स्प्रिंकल कर देंगे। आप चाहें और मेवा भी मिला सकते हैं इसमें, बादाम है, काजू है, छोटा छोटा काट के कर दें। अब इसको दबा दे रहे हैं ताकि ये बाहर ना निकले। अभी इसे हमें सेट करने के लिए फ्रिज में रखेंगे, बाहर भी रख सकते हैं, फ्रिज में थोड़ा जल्दी हो जाएगी। और मनचाहे आकार में आप काट लें। मैंने इसको चौकोर काटा है, इसमें पाँच छः पीस निकलेंगे। अब इसको हम फ्रिज में रख देंगे। ये हमारी तैयार हो चुकी है। दशहरा और एकादशी पर अपने परिवार के संग एंजॉय करिए। हैप्पी दशहरा। दोस्तों, मेरा वीडियो पसंद आया हो तो लाइक, कमेंट एंड सब्सक्राइब ज़रूर करें। बेल आइकॉन को प्रेस करें ताकि और नोटिफिकेशन आपके पास पहुंचती रहें। कल फिर आपसे फिर मिलते हैं नई वीडियो के साथ। धन्यवाद।